Hello everyone, welcome to botany student friends. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Megasporogenesis के बारे में। तो Megasporogenesis हमारे पास प्रोसेस होती है formation of haploid megaspore from megaspore mother cell, जिसमें हम जो है हैप्लॉइड मेगास्पोर बनाते हैं किससे, मेगास्पोर मदर सेल से, ठीक है। It take place inside the nucleus of developing ovule. ये कहाँ पे होता है हमारे पास, न्यूक्लियस ऑफ डेवलपिंग ओव्यूल के अंदर। This process start very early even when integument not form completely. तब ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है जब हमारे पास इंटेगुमेंट भी नहीं बनी होती। All the cell of new callus are similar but early during its development a single hypodermal cell called primary archegonial cell is differentiate near the micropylar end. सभी के सभी सेल जो है वो सिमिलर होते हैं, लेकिन तो हमारे जो सारे सेल होते हैं न्यू कैलस के वो सेम होते हैं, लेकिन हमारे पास एक सिंगल सेल हाइपोडर्मल सेल जिसको हम प्राइमरी आर्किगोनियल सेल बोलते हैं वो डिफरेंट होते हैं माइक्रोपाइल एंड पे। In hydrilla two और three hypodermal cell differentiate as primary archegonial cells. Hydrilla में टू से थ्री सेल्स होते हैं। Multicellular archego archesporium is reported in family Apiaceae, Ranunculus, Poaceae etcetera, but all the archegoniate cell are not functional. पर सभी फंक्शनल नहीं होते हैं, ठीक है। The archesporial cell is differentiated from each other cell as it is large in size and contain dense cytoplasm and prominent nucleus. जो आर्केस्पोरियल सेल होते हैं वो एक दूसरे से अलग होते हैं। कैसे, हर किसी का जो है वो लार्ज साइज होता है, उनमें डेंस साइटोप्लाज्म होता है और प्रोमिनेंट न्यूक्लियस होता है। तो जो आर्केस्पोरियल सेल है वो अलग होते हैं दूसरों से, कैसे कि उनमें लार्ज साइज का जो है हमारे पास सेल का साइज लार्ज होता है, डेंस साइटोप्लाज्म होता है, प्रोमिनेंट न्यूक्लियस होता है। The archesporial cell directly function as megaspore mother cell with uninucleated ovule. जो हमारे पास आर्केस्पोरियल सेल होते हैं वो डायरेक्टली फंक्शन, फंक्शन करते हैं as a megaspore mother cell MGMC with uninucleated ovule और इट मे अंडरगो पेरिक्लाइनल डिवीजन, ठीक है, उसमें पेरिक्लाइनल डिवीजन होती है to form outer primary parental cell and inner sporogenous cells. तो हमारे पास जो आर्किगोनियल सेल है उसी से हमारे पास क्या बनेगा, जब वो पेरिक्लाइनल डिवीजन होगी तो हमारे पास आउटर पेरेंटल सेल बनेगा और इनर स्पोरोजीनस सेल बनेगा। The primary sporogenous cell function as megaspore mother cell, उसको हम बोलते हैं megasporocyte and undergo reductional division, उसमें मियोसिस होगी। Four haploid megaspore are produced arranged in linear manner in most of angiosperm. Linear manner में होते हैं ज़्यादातर एंजियोस्पर्म में। तो हमारे पास क्या बोल रहे हैं फिर से देखते हैं, जो प्राइमरी स्पोरोजीनस सेल होते हैं वो फंक्शन करते हैं मेगास्पोर मदर सेल की तरह, ठीक है, और अंडरगो होते हैं रिडक्शन डिवीजन होती है, उनकी मियोसिस होती है और हमारे पास फोर हैप्लॉइड मेगास्पोर्स बनते हैं जो कि लीनियर मैनर में होते हैं।
एक्सेप्शन है हमारे पास सम टाइम मेगास्पोर अपेयर, कई बार जो है वो टी शेप या इन्वर्टेड टी शेप जो है वो टेट्रास बनते हैं हमारे पास, ठीक है। तो वो किसमें होता है? ओनेग्रेसिया में। Megaspore are arranged in tetrahedral manner in Musa, Musa में भी होता है। थ्री ऑफ द मेगास्पोर, हमारे पास सब जो है वो एक्सेप्शंस पढ़ रहे हैं हम। Megaspore, three of the megaspores present in tetrads toward micropyle end, तीन उनमें से जो किस तरफ को होंगे, माइक्रोपाइल एंड की तरफ होंगे और डीजनरेट हो जाएँगे, ठीक है। And used by the lower most functional megaspore present toward the chalazal end of the ovule. अब देखो तीन जो है वो एक तरफ होंगे, एक जो है वो चलाजल एंड की तरफ होगा, और वो तीनों जो है हमारे पास मेगास्पोर वो क्या हो जाएँगे, डीजनरेट हो जाएँगे, और उनको कौन यूज कर लेगा हमारे पास मेगास्पोर जो प्रेजेंट होगा चलाजल एंड की तरफ, ठीक है। Functional megaspore can also be micropylar in Asteraceae, Onagraceae में। In Sellium all megaspores in a linear tetrad give out tubular haustorial. वो किसकी फॉर्म में होते हैं? ट्यूबुलर हिस्टोरियम की फॉर्म में। The primary parental cell undergo repeated division and thus nucleus become thick, made up of several layer to make crassinucleated condition. जो हमारे पास प्राइमरी पेरेंटल सेल होते हैं वो अंडरगो होते हैं रिपीटेड डिवीजन, और क्या बनाते हैं, हमारा जो न्यूक्लियस होता है उनकी डिवीजन हो रही है बार बार, जो प्राइमरी पेरेंटल सेल है वो डिवीजन हो रही है, तो हमारे पास जो न्यूक्लियस है वो थिक हो जाएगा, ठीक है। सेवरल लेयर से जो वो बन जाएगा। And if primary parental cell may remain undivided और may divide once और twice to make nucleus thin. अगर वो जो पेरेंटल सेल है वो बार बार डिवाइड कर रहा है तो पता है कि वो थिक हो जाएगा हमारे पास न्यूक्लियस, लेकिन अगर वो डिवाइड नहीं कर रहा, अनडिवाइड है या फिर वंस या ट्वाइस डिवाइड कर रहा है, तो हमारे पास जो न्यूक्लियस है वो कैसा होगा, थिन, ठीक है। Made up of two और three layers, such condition is uninucleated. जब उसमें टू या थ्री लेयर्स बनेंगी हमारे पास न्यू कैलस में, तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, ट्यूनी न्यूक्लिएटेड। एग्जाम्पल वेनिला विनकाइस, ठीक है। मेगास्पोर मदर सेल आ गए हमारे पास, ये डायाड सेल बने टू सेल, ठीक है हमारे पास, और हमारे पास ये बन गया formation of megaspore tetrad, four cells बन गए टेट्राड्स। उसके बाद हमारे पास ये है अलग अलग तरह के डिफरेंट मेगास्पोर टेट्राड्स अलग अलग शेप में। ये लीनियर शेप आ गई, ये आ गया हमारे पास इन्वर्टेड टी शेप, ये आ गया हमारे पास डेकासेट, ठीक है। तो ये था हमारे पास डिफरेंट मेगास्पोर टेट्राड। इसके साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती है Megasporogenesis की। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.